सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन, जिससे आप पाएंगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है वो career, मैरिज, लाइफ स्पेन इन सब के रिगार्डिंग भी है और एक और आपका प्रश्न ये भी है कि लाइफ लाइन शॉर्ट है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसी विषय में आपसे बात रखना चाहूँगा कि देखिए, लाइफ लाइन शॉर्ट ये डिटरमाइन नहीं करती है कि आपकी एज क्या रहेगी। लाइफ लाइन शॉर्ट एक प्रकार से यहाँ पर दर्शाता है कि आपका लाइफ स्टाइल किस प्रकार से और किस पोजीशन में जाकर के बदलेगा, चाहे वो अच्छा हो या बुरा। और आपके पाम में अच्छे इंडिकेशन ज़्यादा है। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो लाइफ लाइन का एंड पोजीशन we symbol के साथ हो रहा है। We symbol एक प्रकार से कार्यों के विभाजन को दर्शाता है, यानी जब आपकी उम्र तकरीबन अड़तीस के आसपास में रहेगी उस समय आप बहुत ज़्यादा ही अपने जीवन में विकास की ओर बढ़ रहे होंगे, क्योंकि आपका जो लाइफ लाइन दूसरा जनरेट हो रहा है वो आपका फेट लाइन है और फेट लाइन जब लाइफ लाइन बनता है तो जीवन में समृद्धि, प्रसिद्धि, धन, वैभव, कीर्ति और सबसे महत्वपूर्ण भाग्य और सुख सुविधा, इन सब चीज़ों को ये बढ़ा देने वाला होता है। यही रीज़न है कि आपकी अड़तीस के एज के बाद में जीवन जो है मक्खन के जैसा हो जाएगा, मक्खन जैसे स्मूथ एकदम। और यही रीज़न है कि मल्टीपल ट्रैवलिंग होना और ज़्यादा ग्रोथ, सक्सेस, अचीवमेंट हाथ लगना, वो सभी योग आपके जीवन में अवेलेबल रहने वाले रहेंगे। और बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पर आपकी life line even fate line भी है। यही रीज़न है कि आपकी हार्ट लाइन भी स्ट्रॉन्ग है। हार्ट लाइन स्ट्रॉन्ग होती है तो ये स्वास्थ्य अच्छे होने के योगों को दर्शाता है और यही रीज़न है कि आपको स्वास्थ्य संबंधी तकलीफ ना होने के योग भी अच्छे खासे दिख रहे हैं और उम्र भी यहाँ पर आपकी लंबी दिख रही है। तो इसलिए बिल्कुल बेफिक्र रहिए। आपका जीवन शैली तकरीबन अठहत्तर व उसके ऊपर तक भी है, बाकी सब मालिक के हाथ में है, लेकिन palmistry से उम्र अच्छी दिख रही है और अच्छे खासे अपने लाइफ को एंजॉय करते हुए सेटिस्फाइड लाइफ स्टाइल भी व्यतीत कर पाने में सक्षम रहेंगे। अभी यहाँ पर देखा जाए तो आपकी एज छब्बीस के लमसम में है और यहाँ पर जो भाग्य रेखा की स्थिति मजबूत हो रही है वो जस्ट सत्ताईस और अट्ठाईस के एज से ही हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पर भी देखेंगे आप माइंड लाइन के ऊपर में, तो यहाँ पर भी जितनी भी ये प्रोग्रेस लाइन निकल रही है ये सब के सब आपको सैंतीस और अड़तीस के एज के बीच में ही निकलते दिख रहा है। तो जब इस प्रकार की प्रोग्रेस लाइन निकलती है तो ये दर्शाता है कि जिस कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप अपने एफर्ट्स डालेंगे या जिस भी एक प्रकार से प्रोफेशनल लाइफ में आप अपने एफर्ट्स डालेंगे उसमें डेफिनेटली success मिलेगा। जैसे अभी अभी आपकी स्टडीज़ कंप्लीट हुई तो माइंड लाइन के ऊपर से एक हल्की सी रेखा निकली जो एक इंटरनल सेटिस्फेक्शन को दर्शा रहा है। आगे अट्ठाईस की जो एज कहा जा रही है उस समय ट्रायंगल का फॉर्मेशन है जो एक प्रकार से लाइफ में success के साथ साथ ये प्रॉपर्टी के योगों का निर्माण करता है, क्योंकि ये एरिया मंगल का है तो ये इन्वेस्टमेंट को दर्शाता है। तो अच्छे खासे इन्वेस्टमेंट या किसी न किसी वे में घर लेने के जो योग भी हैं वो तकरीबन अट्ठाईस से थर्टी थ्री के एज के बीच में यहाँ पर डिनोट हो रहे हैं। तो ये इंडिकेशन भी ओवरऑल अच्छा है। अगर सेपरेटली बात किया जाए career के रिगार्डिंग तो सूर्य के ऊपर सबसे पहले आते हैं। तो सूर्य के ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपकी रेखाएं ज़्यादा फोकस्ड नहीं चल रही हैं, सारी की सारी रेखाएं रुक रुक करके टूट करके चल रही है। तो सूर्य जब इस प्रकार से रिएक्ट करता है तो बहुत ज़्यादा फोकस में कमी दे देता है, जिसके अंतर्गत हर क्षेत्र में अपना हाथ आजमाना, एक समय पे एक से ज़्यादा काम करना या हर काम को बीच में रोक दूसरा काम शुरू कर देना, तो ये फोकस गोल के प्रति एक प्रकार से क्लियरिटी या किसी भी काम में कंटिन्यूटी, इन तीनों चीज़ों को धीरे धीरे कर कम करता है। और सूर्य यहाँ पर कारक है name, respect, success, money, career, position, authority, इन सब चीज़ों का। तो जब सूर्य ही इतनी सारी रेखाओं से ग्रस्त हो तो व्यक्ति का जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा चीज़ों में डिवाइड होता चला जाता है। इसीलिए आपको अपने फोकस को बढ़ाना होगा, तब जाकर के career की रिगार्डिंग आप क्लियर्ड अपने लाइफ में हो पाएंगे और सेटिस्फाइड भी हो पाएंगे। अदरवाइज टेम्परेरी पीरियड में वर्क करने के चांसेस फिर बने रहेंगे। और इस प्रकार की सूर्य रेखा जब होती है तो कोई भी काम करते तो सेटिस्फेक्शन भी इवन जल्दी नहीं मिलता है। आगे चल करके we symbol की आकृति भी है आपके सूर्य रेखा के ऊपर, जो अच्छे खासे सक्सेस ग्रोथ को डिनोट करता है। और we symbol के साइन को इसको यशस्वी योग कहा जाता है। यशस्वी योग के अंतर्गत व्यक्ति थोड़ा संघर्ष के बाद अपने जीवन में प्रॉपर्टी अर्जित कर पाने के साथ साथ नाम, इज्जत, समाज, घर परिवार या अवधा जो पोजीशन है उसको हासिल कर पाते हैं, अथॉरिटी हासिल कर पाते हैं। तो सूर्य ये रिएक्ट भी कर रहा है, लेकिन उसके पहले जो कन्फ्यूज़न इतना है उसको कहीं ना कहीं आपको दूर करना होगा। अभी कोई स्पेसिफिक साइन यहाँ क्रिएट नहीं हो रहा है, लेकिन सूर्य को जब आप क्लियर करेंगे, यानी इसका रेमेडी कर अपने लाइफ में क्रिएटिव ला करके, क्लियरिटी मतलब एक समय पे एक काम करना, मल्टीटास्किंग नेचर ना रखना, तो ऑटोमेटिकली सूर्य जब अच्छा रिस्पॉन्ड करेगा career और स्टेबल और ग्रोथ में आपका जाने वाला रहेगा। और जहाँ तक बात करें यहाँ पर मैरिज लाइफ के रिगार्डिंग, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो लाइफ लाइन के पैरेलल जितनी भी सपोर्टिव लाइन है वो सब के सब यहाँ पर तकरीबन अट्ठाईस के एज के बाद में ही डिनोट हो रहा है। तो इसलिए मैरिज के योग भी अट्ठाईस के एज के बाद में ही कंपेरेटिवली ज़्यादा स्ट्रांगली रिकमेंड हो रहे हैं। अब यहाँ पर आते हैं आपके फिंगर के लेंथ के विषय में। तो फिंगर के लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो इंस्टेंट डिसीजन टेकर व्यक्ति को बनाता है। इस कंडीशन में ये रहता है कि जैसे ही दिलो दिमाग में जो भी कोई बात आती है या जिस भी बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, कुछ समय के अंतराल में वो काम करते हुए पाए जाते हैं। पेशेंस थोड़ा सा कम होता है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है, इसलिए फटाफट किसी भी काम को ख़त्म करने की चेष्टा आपके अंदर यहाँ रहने वाली रहेगी। आप किसी के अंडर में ज़्यादा कंफर्टेबल तो नहीं रहेंगे, अपने अंडर में दूसरों को रखकर अच्छे से काम निकलवा लेने वाले रहेंगे। यहाँ पर देखें तो लिटिल फिंगर पूरा का पूरा कंजंक्ट है थर्ड फिंगर से, जिस कंडीशन में ये दर्शाता है कि फैमिली से कनेक्शन, अटैचमेंट, बॉन्डिंग आपका अच्छा रहेगा। यही रीज़न है कि फैमिली से ज़्यादा दूर नहीं रह पाते हैं और फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग सेक्रीफाइसेस करते हुए भी पाए जाते हैं। लिटिल फिंगर थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर्ट तक पहुँच रहा है, तो इस कंडीशन में कम्युनिकेशन स्किल या मार्केटिंग स्किल ठीक रहता है।
और ऐसा कोई भी स्टेज फियर, हिचकिचाहट, घबराहट ऐसा नहीं रहता है। और जो भी काम अपने हाथ में लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन कर देंगे। फर्स्ट फिंगर का जो लेंथ है वो स्ट्रॉन्ग है, जिसके कारण ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है। जीवन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से आप यहाँ पीछे नहीं हटेंगे। और देखा जाए तो ये दर्शाता है कि आप कभी किसी को ना भी नहीं कर पाते जब भी कोई आपके पास किसी भी प्रकार की मदद या रिस्पॉन्सिबिलिटी देने आता है तो। साथ ही ये ज्ञान का कारक है, इसलिए ज्ञान अच्छा देता है। हाई ईयर स्टडीज़ देने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट ये फिंगर माना जाता है। और हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या भी आपके जीवन में ज़्यादा रहेगी, उसकी भी गारंटी ये देता है। यानी पावर पोजीशन आपके जीवन में रहेगा, अधिकारी आप रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखें तो as a leader, adviser, guider, consultant या टीचर भी अच्छे प्रोफेशनली ग्रोथ कर पाने के योग बनते हैं। सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा रहेगा। फिंगर के ऊपर हालांकि कोई स्पेसिफिक ना सीधी खड़ी रेखा ना आड़ी रेखा, तो इस कारण से जो नेचर होता है वो कुल मिलाकर के नॉर्मल रहता है। जैसा सामने वाला रिएक्ट करेगा उसी के अकॉर्डिंगली रिएक्ट करेंगे। यहाँ देखा जाए तो फिंगर के जो नोट्स हैं वो क्लियर कट हैं, जो एक स्पष्टवादी किस्म का नेचर देता है, जिसके अंतर्गत सीधे स्पष्ट रूप से बातचीत करना, सुनना, विचारना बेसिक नेचर में होता है। फेलेंजेस एंड इंटरनल मार्क्स दोनों डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। थंब का साइज भी अपने आप में सशक्त और मजबूत है, तो इस कारण से आपके अंदर लॉजिकल जो नेचर है वो अच्छा देखने को मिल रहा है, क्योंकि सेकंड फेलेंज डेवलप ठीक है। थंब नॉर्मल स्थिति में है और जो है और जहाँ पर थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ मांसल कम है, तो आपके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी और एडजस्टमेंट भी ज़्यादा रहेगा, जिसके अकॉर्डिंगली जैसा समय परिस्थिति है उसके अनुसार अपने आप को ढाल लेना या अपने डिसीजन या प्लानिंग के अंदर बहुत जल्दी चेंजेस को अडॉप्ट कर लेना। वहीं यहाँ पर आपका यव का चिन्ह भी डेवलप्ड है पर ओपन है। इस कंडीशन में पैसा जीवन में आता ठीक है, लेकिन रुकता नहीं है, खर्चे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। पाम का साइज़ यहाँ पर देखेंगे तो पाम का साइज़ आपकी लंबाई में अच्छा काम करा, जिसके कारण ये lots of dream, desire, ambition को दर्शाता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच और अप्रोच यहाँ डेफिनेटली देखने को मिलती है। और यहाँ पर देखेंगे जुपिटर के ऊपर तो जुपिटर यहाँ पर आपका डेवलप्ड अच्छा है। तो ये एक चीज़ ध्यान रखिए कि आपके जुपिटर पर रेक्टेंगल का साइन है और इसे प्रोटेक्शन साइन कहते हैं। और जब इस प्रकार का साइन होता है तो आप नहीं तो बहुत अच्छे पोजीशन पे पहुँचेंगे, नहीं तो आपका जिनसे मैरिज होगा यानी आपके स्पाउस बहुत बड़े पोजीशन पे रहेंगे। पावर, पोजीशन, अथॉरिटी, पद, प्रतिष्ठा, मान सम्मान, ये चीज़ें ये दिलाता है। इसीलिए मैरिज के बाद प्रॉस्पेरिटी एंड प्रॉपर्टी ये दोनों बढ़ता है। नॉलेज अच्छा देता है, इवन तमाम तरह के बेसिक नीड्स रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है। तो किसी भी चीज़ की ऐसे जीवन में कमी नहीं रहती है जब इस प्रकार के स्क्वायर का साइन होता है, और ये लक्की बनाता है, इसलिए लक हमेशा सहयोग जरूर देता है। यहाँ पर ये जो आड़ी रेखा जा रही है, ये आड़ी रेखा आपको धार्मिक बनाएगी। यही रीज़न है कि स्पिरिचुअल कनेक्शन स्ट्रांग रहेंगे और तमाम तरह के धर्म ग्रंथ या रहस्यमय विद्याओं के प्रति रुचि बढ़ने के साथ साथ सोशल वर्क या एनिमल लवर भी आप यहाँ देखने को मिलेंगे।
इस कंडीशन में दूसरों का दुख दर्द नहीं देखा जाता है और खुद से जितना हो सकता है दूसरों को सहयोग देने वाले आप यहाँ रहेंगे। तो इस प्रकार का फॉर्मेशन दयालु किस्म का व्यक्तित्व देता है। और प्रोग्रेस लाइन की जो यहाँ पर योग है कुल मिलाकर के पॉजिटिव बहुत है। यही रीज़न है कि कभी जीवन में हार नहीं मानेंगे और जो ठानेंगे या जो भी एम्बिशन या ड्रीम रहेगा वो सब चीज़ को आप अचीव जीवन में कर पाने में सक्षम रहेंगे। तो Jupiter well placed and position में है, तो मैट्रिमोनियल लाइफ के प्रति ये बहुत अच्छे सुखों को दर्शाता है। यही रीज़न है कि मैरिज के बाद जीवन में और ज़्यादा सुख समृद्धि आपके बढ़ने वाला रहेगा। सैटर्न यहाँ थोड़ा सा वीक जा रहा है तो कार्यों में ये देरी करवाता है। यही रीज़न है कि काम सब बनेंगे लेकिन थोड़ा देरी से। और जैसा कि देख सकते हैं कि फेट लाइन सैटर्न तक नहीं पहुँचा है तो जीवन में सेटिस्फेक्शन आपको जल्दी कभी भी नहीं मिलेगा, क्योंकि हर काम में कंटिन्यूटी आपके अभी नहीं दिख रहा है। इसलिए सूर्य को मजबूत करिए, तब जाकर के आपका जो फेट लाइन है वो कैसे भी कर सैटर्न तक प्रॉपरली पहुंचेगा, तब जाकर आपको सेटिस्फेक्शन रहेगा। अदरवाइज शनि पर भी रेखा है जो जीवन में धनार्जन में कोई कमी नहीं रखेगी और भाग्य में भी कोई कमी नहीं रखेगी। लेकिन क्या होता है कि जब कोई भी रेखा स्टार्ट हो करके सैटर्न तक नहीं पहुंच पाता है तो इसीलिए सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता। और सेटिस्फेक्शन किसी भी काम में क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि ये मान के चलिए एक ट्रेन है पूरा का पूरा फेट लाइन, और फेट लाइन जब स्टार्ट होता है तो स्टार्ट इसलिए होता है ताकि वो अपने डेस्टिनी या फाइनल रिजल्ट तक पहुंच पाए। तो जब फे जब कोई भी ट्रेन बीच में ही रुके रह जाए तो चाहे कुछ भी हो जाए सेटिस्फेक्शन इसी कारण से नहीं मिल पाता, क्योंकि जो लक है या जो कर्म है वो डेस्टिनी तक नहीं पहुंच पाया। इस कंडीशन में आप ट्रेन छोड़ किसी भी माध्यम से अपने डेस्टिनी तक पहुंचेंगे, लेकिन जो ट्रेन का सफ़र रह, रहता वो ज़्यादा आपके लिए सही रहता। तो आशा रखता हूँ ये एग्जाम्पल्स आपको क्लियर कट समझ में आया हो। तो ये सफ़र कैसे पूरा हो सकता है? ये सफ़र पूरा तब हो सकता है जब आप अपने फोकस को क्लियर रखें और कंटिन्यूटी हर काम में बनाए रखें। इसका मैं रेमेडी आपको यानी सूर्य का रेमेडी आपको व्हाट्सएप पर दे दूंगा। इसके अलावा यहाँ पर बीच में जो ये रेखा देख पा रहे हैं इसे विद्या रेखा कहते हैं। तो नॉलेज के रिगार्डिंग ये कोई कमी देता ही नहीं है। दूसरों को गाइड, एडवाइस, सजेशन अच्छे से दे पाने में सक्षम होते हैं। जो आपका पूरा ज्ञान है वो दूसरों के काम अच्छा आएगा। मरकरी माउंट पे कोई स्पेसिफिक एक प्रकार से देखा जाए लाइंस नहीं है, लेकिन कुछ हल्की हल्की रेखाएं भी होने के कारण भी ये मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज, इंटेलिजेंसी अच्छा देने के साथ साथ गुड डिसीजन टेकर भी यहाँ पर बनाने वाला रहता है। तो ये ओवरऑल देखा जाए तो मरकरी जब स्ट्रांग पोजीशन में देखने को मिले तो जीवन में धनार्जन की योग या ओल्ड एज में भी अर्निंग कैपेसिटी स्ट्रांग देखने को मिलती है। हृदय रेखा के अंत में गोपुच्छ की आकृति होना good sense of humour, flirty romantic nature और माता पिता के अच्छे सेवक होने के योगों को दर्शाता है। उम्र उनचास से लेकर के तिरेपन के बीच में स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत होने के अंतर्गत सर्जरी होने के चांसेस भी हैं, क्योंकि इस प्रकार से जब हार्ट लाइन एक प्रकार से टूटती है या अलग शाखा में डिवाइड होती है तो एक किसी न किसी प्रकार से डिफेक्ट शरीर में सही होने के बाद फिर जीवन शैली अच्छे से चलने वाली रहती है। इसलिए इस कंडीशन में डरने वाली बात नहीं है, परंतु स्वास्थ्य संबंधी ध्यान रखें कि छोटी मोटी चीज़ों को भी कभी नज़रअंदाज ना रखें ना करें।
आपका हृदय रेखा सीधे के सीधे निकलते हुए शनि पर आकर के ऊपर की तरफ मुड़ गया। शनि वैसे दर्शाता है प्रैक्टिकल नेचर को, वर्कोहॉलिक नेचर को, किसी भी कार्य के प्रति एकाग्रता को, और जब जुपिटर की तरफ रेखा जाने लग जाए तो फिर ये इमोशनल नेचर को रिप्रेजेंट करता है। तो फिलहाल आपका नेचर प्योर इमोशनल या प्योर प्रैक्टिकल नहीं है, बैलेंसिंग नेचर है, यानी जैसा समय परिस्थिति रहेगा उसके अनुसार अपने आप को ढाल पाने में आप यहाँ सक्षम रहेंगे। और स्वास्थ्य संबंधी तकरीबन दो बार और दिक्कत आने के चांसेस है, उम्र थर्टी एट में और उम्र तकरीबन फोर्टी टू में भी, तो थोड़ा सा ध्यान रखें उस पीरियड में, बाकी कोई भी भी यहाँ पर दिक्कत नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर बात करें माइंड लाइन के बारे में, तो माइंड लाइन में आप एक चीज़ देखेंगे कि छोटी छोटी रेखाएं कर बहुत सारी रेखाएं ऊपर की तरफ जा रही है। तो इस प्रकार की रेखाएं जब ऊपर की तरफ जाती है तो ये मेंटल सेटिस्फेक्शन को दर्शाता है, यानी स्टडीज़ में ये कंटिन्यूस ग्रोथ को, success को और बहुत अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ और ज़्यादा ग्रोथ करने की योगों को दर्शाता है। इसीलिए आपके डिसीज़न कभी भी जीवन में बेकार नहीं जाएगा, इसलिए कभी भी कोई भी रिस्क या डिसीज़न लेने से पीछे ना हटे और बस एक ही चीज़ पर ध्यान देना है, फोकस, उसको मेंटेन रखे। ओवरऑल पूरा का पूरा जो सिचुएशन है आपके पाम में वो कुल मिलाकर के ठीक है। यहाँ एक चीज़ और देखेंगे, फोकस करेंगे तो माइंड लाइन के एंड में बायफोर्क है, तो इस प्रकार का बायफोर्क मेंटली स्ट्रांग भी बनाता है और साथ ही साथ मल्टीपल एक्सपीरियंसेस भी लाइफ में देता है, जिसके बिहाफ पे और अच्छे डिसीजंस लेते हैं, इंटेलिजेंसी बढ़ती है, एनालिटिकल कैपेसिटी बढ़ता है। मेमोरी शार्प होने के कारण कोई भी चीज़ जल्दी सीख व समझ सकते हैं, छोटे से छोटे पुराने से पुरानी बातें याद भी रहती है। और जब mind line at the end outer Mars पे पहुंच जाए तो ये व्यक्ति को लॉजिकल नेचर देने के साथ साथ साहसी भी बनाने वाला होता है। यही रीज़न है कि तमाम तरह के टेंशन, प्रेशर या ट्रबल को ईजिली हैंडल या टेकल कर लेने वाले या कूल काम पर्सनैलिटी के अंतर्गत आने वाले देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार के माइंड लाइन वाले अच्छे पोजीशन, अथॉरिटी के साथ साथ अच्छा इनकम भी अपने लाइफ में जनरेट कर पाते हैं। लाइफ लाइन के फॉर्मेशन भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, हालांकि स्ट्रेसेस लाइन बहुत आए इसमें, मंगल की रेखाएं भी आई तो उम्र नाइनटीन से ट्वेंटी के बीच तक तो एग्रेसिव नेचर भी था, चिड़चिड़ा स्वभाव भी था, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे सुधार अच्छा हुआ है और अभी ट्वेंटी एट से सपोर्टिव लाइन भी आएगी तो और ज़्यादा success यानी मैरिज के बाद आपको मिलने वाला रहेगा। इंटरनल मार्स पे काम करना है। शुक्र तो वेल प्लेस्ड है, ये मल्टीपल लग्जरी कार, बंगलो या तमाम तरह के जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा रहना या रॉयल्टी बेस्ड जो लाइफ स्टाइल रहना, वो सब के योगों को दर्शा रहा है। ऐसा शुक्र उम्र लंबी देता है, स्वास्थ्य अच्छी देता है और तमाम तरह के जो शौक, अरमान या डिज़ायर्स होते हैं उसको ये कंप्लीट कराता है, क्योंकि शुक्र कारक है हैप्पीनेस का, पीसफुलनेस का, इसीलिए कोई भी इच्छा अरमान ये पेंडिंग नहीं रहने देगा। तो ये भी वेल प्लेस्ड है, तो अच्छे खासे घर परिवार में जाने के योग भी आपके हथेली में हैं। केतु के ऊपर कोई स्पेसिफिक स्पेसिफिक साइन नहीं है, लेकिन यहाँ से जब भाग्य रेखा निकल के कंटिन्यू रहती है तो एंसेस्टर्स से बेनिफिट अच्छा मिलता है। एंसेस्टर्स से एक प्रकार से ब्लेसिंग्स मिलना, सपोर्ट मिलना या प्रॉपर्टी मिलना, इन तीनों में से तीनों नहीं तो कम से कम एक चीज़ ज़रूर रहती है।
यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखें कि चंद्र पर तिल होना मानसिक असंतुष्टि का सबसे बड़ा कारक होता है। मदर हेल्थ में डिफेक्ट भी देता है जब इसकी पावर बहुत ज़्यादा हो। हालांकि ये तिल थोड़ा सा धुंधला होते हुए दिख रहा है, लेकिन ये तिल अज्ञात भय चिंता भी दे देने वाला रहता है। जैसे अगर इसको भी इग्नोर हम करें तो यहाँ पर जितनी भी आड़ी रेखा वो दर्शा रही है कि आपके फोकस में कमी बहुत है, क्योंकि मन बहुत ज़्यादा विचलित हो जाने वाला या भटक जाने वाला या एकाग्रचित नहीं रह पाता है। इन सारी रेखाओं से विदेश यात्रा के योग भी बनते हैं, लेकिन मानसिक और आंतरिक असंतुष्टि को भी रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर आपको चंद्र का भी रेमेडी करना ज़रूरी है ताकि मेंटल पीसनेस, सेटिस्फेक्शन और मन जो है वो एकाग्रचित रह सकने के द्वारा किसी भी प्रकार का अज्ञात भय चिंता ना रहे। और फिलहाल ये सारी की सारी रेखाएं अभी गवर्न हो ही रही हैं, मरकरी लाइन, फेट लाइन, तो ये इसका प्रेडिक्शन अभी आपको नहीं जीत दिया जाएगा क्योंकि अभी यहाँ पर मरकरी लाइन भी धीरे धीरे डेवलप्ड हो रहा है। हालांकि मनी ट्रायंगल ओपन है तो पैसा इस जीवन में आएगा, रुकेगा नहीं। और डबल सोर्स ऑफ अर्निंग और अच्छे खासे प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट के चांसेस उम्र थर्टी नाइन से फोर्टी थ्री के बीच में भी स्ट्रांग हैं। बात करें लेफ्ट पाम में आपके फेट लाइन के बारे में, तो फेट लाइन तो नहीं, पर चंद्र के ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक हल्का सा क्रॉस का साइन भी है, तो ये नेगेटिव थॉट्स को भी यहाँ पर रिप्रेजेंट जो है करता है। तो यहाँ पर चंद्र रेमेडी करना ज़रूरी है। बाकी फेट लाइन हो या लाइफ लाइन, दोनों एक प्रकार से स्मूथली यहाँ पर रन कर रहा है, तो इस कारण से भाग्य का असर तो ठीक रहेगा, इसीलिए तकरीबन कंटिन्यूस ग्रोथ यहाँ पर आपका उम्र फोर्टी टू और फोर्टी फोर के एज के बीच तक दिख रहा है। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।